अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ Chicken Fara Recipe share करने वाली हूँ, जिसे गुजिया भी कहते हैं। आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाकर देखना, बहुत ही टेस्टी बनती है। आपको इंशाल्लाह ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। Chicken Fara बनाने के लिए सबसे पहले हम Chicken को बॉईल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो Chicken लिया है। Chicken को अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद Chicken को डाल देंगे। इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच छोटा चम्मच से अदरक लहसुन का पेस्ट भरकर और आधा चम्मच डालेंगे काले मिर्च पाउडर। इसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक ग्लास पानी डाला है। पानी डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और हमें यहाँ पे Chicken को पकने के लिए रख देना है। तो हम Chicken को 12 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। देखिए Chicken जो है अच्छे से गल गया है और यहाँ पे टोटल मुझे 12 मिनट लगे हैं। Chicken पूरी तरीके से गल गया है। तो अब इसे हम धोएंगे नहीं क्योंकि इसके अंदर हमने काली मिर्च वगैरह ऐड की है, इसको हम ऐसे ही श्रेड कर लेंगे। Chicken को आप अपने हिसाब से श्रेड करिए, जैसे भी आपको बारीक या मोटा रखना है आप अपने हिसाब से रखिए। इसके बाद हम एक बर्तन ले लेंगे, इसमें हम डालेंगे तेल। मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच तेल ली हूँ। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें हम एक प्याज डाल देंगे। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है जिसको मैंने रफली कट किया है। प्याज डालने के बाद अब हमें प्याज को मिक्स कर लेना है और प्याज को पकने के लिए रखेंगे। प्याज को तब तक पकाएंगे जब तक प्याज ब्राउन नहीं हो जाती। जैसे ही प्याज ब्राउन हो जाती है इसमें हम डालेंगे हरी मटर यानी वटाना। यहाँ पे मैंने एक कप हरी मटर ली है, हरी मटर डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट छोटे चम्मच से। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक एक साथ नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे ताकि हरी मटर में नमक पहुंच जाए। नमक डालने के बाद अब सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हरी मटर को एक से दो मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे ताकि हरी मटर थोड़ी पक जाए। हरी मटर को हमने फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे छः से सात हरी मिर्च ली है जिसको बारीक बारीक कट कर लिया है। हरी मिर्च डालने के बाद इसमें हम डालेंगे Chicken. ये जो Chicken को हमने श्रेड करके रखा था वो पूरा हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो मैं दो चम्मच छोटे चम्मच से डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी लाल मिर्च है। इसके बाद एक चम्मच डाल देंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काले मिर्च पाउडर, आधा चम्मच Garam masala और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे Chaat masala. इसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे।
नमक डालने के बाद अब हम एंड में डालेंगे हरी धनिया। हरी धनिया ज़रूर डालिए, इससे अच्छा टेस्ट आता है। हरी धनिया डालने के बाद अब सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम मसालों को Chicken के साथ एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि Chicken जो है मसालों के साथ अच्छे से पक जाए। अब इसमें हम डालेंगे एंड में एक चम्मच बड़े चम्मच से Soy sauce और एक चम्मच हम डाल देंगे Tomato Ketchup. दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारी जो ज़बरदस्त सी स्टफिंग है वो रेडी हो जाएगी Farrey के लिए। बहुत ही ज़बरदस्त स्टफिंग है, आप लोग जब भी स्टफिंग बनाएंगे तो ऐसे बनाना इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। तो स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम एक बर्तन में आधे बर्तन से भी कम पानी लेंगे और इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब तक पानी बॉईल हो रहा है तो हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पे मैंने चावल का आटा लिया है, ढाई कप मैं यहाँ पे चावल का आटा ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से लीजिए, जितनी भी आपको Farrey बनाने हैं उस हिसाब से आप चावल का आटा डालिए। थोड़ा सा डाल देंगे नमक और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें आटे को गूंद कर बिल्कुल सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेना है। इसके बाद इस डो का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, बिल्कुल छोटा सा पोर्शन लेकर हमें गोल गोल करके इसकी लोई रेडी कर लेनी है। तो देखिए बस इस तरीके से बिल्कुल छोटी सी लोई रेडी करनी है। लोई रेडी करने के बाद दोनों तरफ से हम इस पर चावल का आटा लगा लेंगे और अब इसे हम बेलेंगे। तो हमें यहाँ पे बिल्कुल छोटी सी रोटी बनाकर रेडी करनी है। पूरियों का जो साइज़ होता है उससे भी हमें यहाँ पे छोटी सी रोटी बनाकर रेडी करनी है। तो ये देखिए ये हमारी जो रोटी है वो रेडी हो चुकी है और बिल्कुल पतली रेडी करनी है। पतली आप बनाएंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट Farrey बनेंगे। इसके बाद एक बड़े चम्मच हम इसमें डाल देंगे स्टफिंग। स्टफिंग आप अपने हिसाब से डालिए। हाफ पोर्शन पे स्टफिंग डालेंगे और दूसरी साइड को हम इस तरीके से ऊपर चिपका देंगे। तो बस इस तरीके से हमें ना हल्का हल्का प्रेस करते हुए चिपका देना है। पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप चिपक जाएगा अच्छे से। तो ये देखिए ये हमारा जो एक शेप है वो रेडी हो चुका है। तो अब दूसरा मैं आपको बताती हूँ। तो सेम हम स्टफिंग रखेंगे। इसके बाद ये देखिए इस तरीके से हमें थंब और उसकी बाद वाली फिंगर को हमें एक साथ लेके जाकर चारों तरफ से चिपका देना है। तो ये देखिए ये हमारा जो सेकंड शेप है वो रेडी हो जाएगा। अगर आपको नहीं समझा है तो फिर से आप पीछे जाकर दोबारा से देख सकते हैं। तो ये हमारे Farrey जो है वो रेडी हो चुके हैं दोनों शेप में। तो अब इसे हम स्टीम देंगे। तो स्टीम देने के लिए ये देखिए हमने जो पानी को गर्म होने के लिए रखा था बॉईल होने लगा है। इसके ऊपर हम रखेंगे छलनी और इसके ऊपर हम लगा देंगे तेल। तेल लगाना बहुत ज़रूरी है, इसकी वजह से Farrey आसानी से निकल जाएंगे। तेल अच्छे से लगाने के बाद एक एक करके हम Farrey रख देंगे और इसे हम ढक कर कम से कम 12 से 15 मिनट के लिए रख देंगे।
तो देखिए बारह मिनट हो चुका है और Farrey हमारे बिल्कुल ज़बरदस्त रेडी हो चुके हैं। और आप देखिए Oil लगाने की वजह से ये कितनी आसानी से निकल रहे हैं, तो इसीलिए Oil लगाना बिल्कुल भी भूलना नहीं। तो मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है और इसकी स्टफिंग देखिए बहुत लाजवाब लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।